बात विषय गणित और प्रश्नावली अपनी तेरहवीं चल रही है, घात और घातांक। तेरह पॉइंट एक के बारे में अपने कर चुके हैं, तेरह पॉइंट दो के क्वेश्चन में अपने घातांक के नियम देखने हैं। तो घातांक के नियम क्या होते हैं कि जब आपके पास घातांक के नियम देखते हैं अपने कि आधार समान हो, कि आधार समान हो और घातें अलग अलग हो, इसे कहते हैं आधार, इसे कहते हैं घातें। जब आधार समान हो और घातें अलग अलग हो तो वो आधार घातें क्या हो जाती है, जुड़ जाती है, तब घातें जुड़ जाती है, ये इस तरह। लेकिन जब आधार अलग अलग हो और घातें समान हो तो उन दोनों का गुना करके घातों को अपने उसके ऊपर इस प्रकार लिख सकते हैं। जब आधार समान हो, घातें अलग अलग हो तो घातें जुड़ जाती है। दूसरी बात, गुना का निशान है तो जुड़ जाती है और भाग का निशान है इस प्रकार तो ऊपर वाली घात में से नीचे वाली जो घात होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। बाकी जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे सारे नियम अपने सामने आ जाएँगे और आपको समझ में भी आ जाएँगे। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, तीन की घात दो गुना तीन की घात चार और तीन की घात आठ। तो इनका आधार क्या है, समान है, तीन है। सभी का आधार क्या है, तीन है। तीन है तो तीन तो तीन रहेगा और सारी घातें क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। दो प्लस चार प्लस आठ, चार और दो छह और आठ चौदह, तीन की घात कितनी होगी, चौदह होगी। इसी तरह दूसरा क्वेश्चन देखो क्या दे रखा है, छह की घात पंद्रह भाग है छह की घात दस। भाग होता है तो ऊपर वाली में से नीचे की वाली घात क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो छह की घात क्या बच जाएगी, पांच बच जाएगी। इसी तरह इसको देखो, ए की घात तीन गुना ए की घात दो, ए का तो ए रहेगा, तीन प्लस दो तो ए की घात कितनी होगी, पांच होगी, ए की घात पांच। अब इसको देखो, सात एक्स गुना सात दो, सात का सात रहेगा और घातें क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। इसको देखो कैसे हल करेंगे, पांच की घात दो की घात दो भाग पांच की घात तीन, तो पांच इन दोनों का क्या होता है, गुना होता है, तो पांच की घात चार भाग पांच की घात तीन, पांच चार में से तीन कम हो जाएंगे, पांच एक, पांच का क्या बच जाएगा, पांच बच जाएगा आपके पास। इसको देखो कैसे हल करेंगे, तीन चार की घात तीन है तो इन दोनों घातों का क्या होता है, गुना होता है, तो तीन की घात बारह। इस क्वेश्चन को देखो, दो की घात क्या है, बीस भाग दो की घात पंद्रह और फिर भाग है दो की घात तीन। पहले इन दोनों का करेंगे तो दो की घात बीस में से क्या जाएगी, पंद्रह जाएगी और बाहर बच जाएगी दो की घात तीन। बीस में से पंद्रह गए तो दो की घात पांच भाग दो की घात तीन, फिर इसको हल करोगे तो पांच में से तीन जाएंगे तो दो की घात दो।
इसको करोगे आठ टी तो आठ टी माइनस दो। इस प्रकार ये आपका पहला क्वेश्चन है कि घात के ऊपर घात है, ब्रैकेट के अंदर घात एक बाहर है तो उन दोनों का क्या होता है, गुना होता है, और समान आधार हो तो घातों का योग होता है। ये है आपका पहला क्वेश्चन। इसके बाद देखो ये है दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में इनको हल करना है, कैसे हल करते हैं देखो, दो की घात तीन है तो दो को कितनी बार लिख दो, तीन बार। तीन की घात चार है तो तीन को कितनी बार लिख दो, चार बार। एक क्या बढ़ रहा है, चार अपॉन में तीन गुना थर्टी टू, तीन से तीन कट गया, चार आठ है बत्तीस, फिर दो से काटेंगे दो चौक है आठ, फिर दो से काटोगे दो, दो से काटोगे दो, क्या बच गया, तीन की घात तीन बच गया, नहीं तो तीन तीन नौ तीन सताइस बच गया। ये इस प्रकार सारे हल करने। इसको देखो पांच की घात कितनी होगी, छह होगी, तो पांच को कितनी बार लिख दें, छह बार, एक दो तीन चार पांच छह। यहाँ पे पांच कितनी बार है, चार बार है, पड़ा रहने दो एक बार। ये पांच कितनी बार है, सात बार, ये छह बार है। पांच कितनी बार है, छह बार है, ये सात बार है। इसको सात बार लिखेंगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, छह बार वाले से छह कट गए, एक बचेगा। ऊपर चार बार है, एक दो तीन चार, नीचे एक बचा था वो भी कट गया, तो पांच की घात कितनी बचेगी, तीन बचेगी, और उसको गुना करोगे तो कितना आएगा, एक सौ पच्चीस आएगा। इसी प्रकार इसको हल करेंगे। पच्चीस की घात चार है तो पच्चीस को कितनी बार लिख दो, चार बार लिख दो। पांच की घात तीन है तो पांच को कितनी बार लिख दो, तीन बार लिख दो। पांच पांच है पच्चीस, पांच से पांच कट गया, पांच पांच है पच्चीस, मल्टीप्लाई करोगे तो पच्चीस को पच्चीस से करोगे तो छह सौ पच्चीस गुना पांच उत्तर आपका आ जाएगा। इसी प्रकार इसको हल करोगे, तीन गुना सात को कितनी बार लिख दो, दो बार, एक सौ अठारह, इक्कीस गुना ग्यारह, ठीक है। अब देखो किससे कटेगा ये, सात ही है, इक्कीस तीन से तीन कट गया, ये ग्यारह की घात आठ है, ये ग्यारह की घात आठ होगा तो ग्यारह को कितनी बार लिखोगे, तो ग्यारह से ग्यारह कट गया तो कितना बचेगा, सात गुना ग्यारह की घात सात बचेगा। अब इन क्वेश्चनों को समझो, ये तो आप कर लोगे, ठीक है। घातों को लिख के तीन को सात बार लिखोगे, ये तो सीधा ही देखो तीन की घात सात है ऊपर, नीचे क्या है, तीन की घात चार और ये तीन है, गुना में है, आधार सेम है, घातों का योग हो गया, तो तीन की सात बटा में तीन की सात कट गई, सेम है, तो कितना उत्तर आया, एक उत्तर आया आपका।
ये तो इस प्रकार हो जाएगा। लेकिन जो समझने वाली बात है वो ये है भी किसी की भी घात ज़ीरो हो, किसी की भी घात ज़ीरो हो तो उसका उत्तर कितना होता है? एक होता है। किसी की भी घात ज़ीरो हो, उसका उत्तर कितना आएगा? एक। इसका भी एक, इसका भी एक, इसका भी एक। तीनों का प्लस करना है तो कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। इसी तरह इसको देखो, सभी की घात ज़ीरो है, सभी का उत्तर एक एक आएगा, लेकिन अब जो उनके बीच में चिन्ह है वो किसका है? मल्टीप्लाई का। तो एक को चाहे कितनी बार भी गुना कर लो, उसका उत्तर फिर कितना रहेगा? एक ही रहेगा। इसी प्रकार यहाँ देखो, सभी की जगह एक एक आ जाएगा। लेकिन बीच में चिन्ह देखो, एक और एक दो। दो को फिर क्या करना है? एक से गुना तो उत्तर कितना रहेगा अपना? दो रहेगा। दो को एक से गुना करोगे तो आपका उत्तर कितना रहेगा? दो ही रहेगा। इस प्रकार किसी की भी घात ज़ीरो हो तो आपका उत्तर कितना आता है? एक आता है। तो ये आपका जो आधे पार्ट है इसका पूरा हुआ। अगला जो भाग है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।